मतर पनीर की सबजी तो आपने बहुत मार खाई होगी, बनाई भी होगी मैंने बाबा का ढापबा का मतर पनीर खाया तो एक्तم खाते ही रहीगी विंड़ी लगा तो मेरा दिल कि मैं इसको घर पे बनाओ, मैंने उनसे पूच़ा special कि इस recipe को कैसे बनाए उन्होंने मुझे बताया तो आके मैंने घरबे बनाया तो मुझे इतना tasty लगा कि मेरा दिल किया कि मैं आप लोगों के साफ भी इस recipe को शेर ज़रूर करूँ सबसे बड़ी बात यह है कि हम अकसर बहुत से मसाले डालते हैं अपनी किसी भी सब्जी के अंदर और इसके अंदर कुछ भी जादा मसाले डालने की जूर्थ नहीं है बहुत ही बेसिक मसालों से इस सब्जी को मैंने बनाया है इसके लिए आप देख रहे हैं कि मैंने दो प्याज भी लिए हैं तीन चार टमाटर की जूर्त पड़ेगी जिसे रेड टमाटर हैं हर इमिर्च मैंने दो रखी हैं एक डालो दो डालो आपने अपने फ्लेवर के अनुसार डाल सकते हैं फोड़ा सा मैंने लसं भी लिया है और थोड़ी सी अज़र्थ भी लिया है कुछ लोग नमक कम खाते हैं कुछ लोग नमक तेज खाते हैं तो हर एक का फ्लेवर हर एक का जो टेस्ट होता हो बड़ा ही अलग होता तो आपने टेस्ट के मताबिक मसालों को कम जादा रख सकते हैं तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं बाबा का धबा जैसा मत्रपनी बिल्कुल सेम टेस्ट सेम फ्लेवर बनाने में बहुत ही जादा एजी में एक पेन को गसपर हैं हाइए फ्लेम पेन को गरम होने दें लदा सा तैल जालते लिया दें और भी आतार दे सकते हैं ओझ रभाने मनें लसं पेन यहां प्यांगी घरेफ के ळाल लिंगे साव साफ रज लवकर बाहूं में ले बाचतना में अगया को बिल नेल जैसे ट्रांस्पेरेंट में शुरू हो जाता है यानि कच्छा पन निकल गया है इतना ही करेंगे लिए तो इसके अगर दालने के टमाटर अपली चॉप टमाटर भी कर लिए हमें फ्लेम हमें मीडियम कर दी है थोड़ा सा हम इसके अंदर डाल देते हैं और इसे डग लेते है दो से तीन मिनिट के लिए ताकि यह सॉफ्ट हो जाए फ्लेम मैंने ओफ कर दिये आप देख रहे हैं कि प्या जो टमाटर सॉफ्ट हो चुके है इसको थोड़ा सा ठंडा कर लेते हैं तो कि एकदम गर्म को ग्राइंड करेंगे तो कई बारी उच्छल के जो उसका धकन होता जाना वो घीर जाता उपर आ जाता है तो अशा ठंडा कर लेते हैं ठंडा करके इसको ग्राइं करते हैं अब तब तक हम next process करते हैं पनीर को कट कर लेते हैं मैंने फ्रोजन मटर यूज किया है आप चाहें तो आप सिंपल जो फ्रेश मटर आता है वो भी छील के यूज का सकते हैं और यह मैंने पनीर के पीसिस कट कर लिए इसके लिए मैंने एक पैन को रखा गैस पे इसके दर डालेंगे तेल बहु जादा नहीं डालेंगी क्योंक को हलका सा गरम होने तेल हमारा गरम हो गया इसके दर डालेंगे थोड़ा सा जीरा जीरे के बिना मतर पनीर के सबजी का टेस्ट ही नहीं आता तो आप देख रहे हैं मैंने जीरा डाला है इसके इलावा मैंने कोई मसाला यूज नहीं किया यहां पर थोड़ा सा जीरे को फ्र प्रफ्रीमिच भी डाल दिये हैं, हलका सा हम इसको रिला देते हैं, अब इसके अंदर हम डाल देंगे, ग्राइंड किया हुआ अपना प्याज और टमाटर की प्यूरी, लो फ्लेम पे अब हम इसे भूनने देंगे, अच्छे से हमने इसे भूनना है, और भूनने के लिए इस क्योंकि धनिये से इसका फ्लेवर बिल्कुल चेन हो जाता है, एक बड़ा चम्मच मैंने सुखा धनिया डाला है, और यहीं पर डाल देते हैं हम नमग, यह मैंने अदा चम्मच लमग डाला है, तो फ्रेंड्स यहां मैं आपको एक चीज और बताना चाहूँ, अगर आपके मटर फ्रेश हैं और मिठे नहीं है, तो आप यहां पर थोड़ी सी शुगर डाल सकते हो, लेकिन मेरे फ्रोजन मटर है और मिठे हैं तो मुझे डालने की जरूरत नहीं है, थोड़ी सी शुगर मीज, आदा चम्मच शुगर का डाल सकते हो, हलका से इसके अंदर हम पानी डा जा चुक है गी आप देख रहे हैं अलग हो गया तेल यानी तो अब इस जगह पे हम इसके अंदर डार देंगे पनीर तो फ्रेंड्स यहां मैं बताना चाहूंगी कि अगर आपने चावल बनाने यहीं चावल के साथ खाना तो थोड़ी सी आप ग्रेवी बना सकते हैं अगर आ एक मिनट हो गया है वाओ आप देख रहे हैं कितना अच्छा यह पनीर बनके तियार हुआ है अब हम डालेंगे इसके अंदर अपना मसाला यहां आप गरम मसाला यूज़ कर सकते हैं लेकिन आपको बता है कि मेरा फिवरेट मैंकी मसाला होता है तो मैं मैंकी मसाले का यूज जरूर करती हूँ, आप इसमें गरम मसाला भी उसका सकते हैं, और फोड़ी से डालूगी कसूरी मिर्थी क्रश करके, आपने देखा है कि बहुत ही बेसिक मसाले यूज़ की हैं, वह जादा मसाले नहीं उसके बावजुद भी ये पनीर यानि मतर पनीर इतना टेस्टी बनेग अगर आपको मेरी ये रिस्पी पसंद आती है, तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेर करना ना भूलें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इसके साथ मैं कहना चाहूंगी बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि आपके पास मेरी हर नोटिफिकेशन पहु